Pesticides पर लगे बैन को लेकर दायर याचिकाओं पर CJI DY Chandrachud ने सरकार की तरफ से पेश एडिशनल सॉलिसिटर जनरल को फटकार लगाई और सभी के सामने इसके बारे में विस्तृत जानकारी देने को कहा। क्या है पूरा मामला, देखते हैं ये रिपोर्ट। Pesticides पर बैन को लेकर दायर याचिकाओं को लेकर Supreme Court में सुनवाई हुई। इस दौरान CJI DY Chandrachud ने सरकार की तरफ से पेश एडिशनल सॉलिसिटर जनरल को कड़ी फटकार लगाई। ये याचिका 116 पेस्टिसाइड्स पर बैन लगाने को लेकर दायर की गई थी। सीजेआई ने एएसजी से पूछा कि 27 में से तीन पेस्टिसाइड्स पर सरकार ने बैन क्यों लगाया। सरकारी वकील का जवाब था कि हर चीज के लिए एक प्रोसेस है। इस पर सीजेआई ने पूछा कि सरकार में हर चीज प्रोसेस है। सरकारी वकील ने कहा कि वो कमेटी की रिपोर्ट केवल बेंच को बता देंगे। चीफ जस्टिस ने इस बात पर टोकते हुए कहा कि नहीं, आप जो भी हमें बताने जा रहे हैं वो दूसरे पक्ष को भी बताएं। उनका कहना था कि कोर्ट में पेश दूसरे पक्ष के वकील को भी सब कुछ पता होना चाहिए। याचिका में मांग की गई थी कि 116 ऐसे पेस्टिसाइड्स हैं जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बैन किए जा चुके हैं, इन्हें देश में भी बैन किया जाना चाहिए। ये सेहत पर प्रतिकूल प्रभाव डाल रहे हैं, खासकर बच्चों के लिए ये खासे हानिकारक हैं। इस तरह की याचिकाओं को तत्काल खारिज किए जाने की जरूरत है, जिस पर सीजेआई का कहना था कि सरकार ने अगर अपना काम ठीक से किया होता तो हमें करने की जरूरत नहीं पड़ती। सरकार को अपना काम ठीक तरीके से करने की जरूरत थी। एडिशनल सॉलिसिटर जनरल का कहना था कि कोई आकर कहे कि इसे बैन करो, उसे नहीं, ऐसा कैसे चलने दिया जा सकता है। उनका कहना था कि बहुत से कॉरपोरेट इन पेस्टिसाइड्स को डेवलप करते हैं, कोर्ट को इसके लिए इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। db live ki report.